नमस्कार, target with Alok online institute से मैं संदीप तिवारी स्वागत करता हूं आप सभी का TGT PGT की मैथ्स की क्लास में। मैथ्स की कुछ पब्लिक क्लासेस में हमने Matrices के एक इंपॉर्टेंट सेशन को स्टार्ट किया था, जो कि TGT PGT की आगामी परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। मैंने उस दौरान आपको Matrices का इंट्रोडक्शन दिया। पहले लेक्चर से अगर हम लोग शुरुआत करें, Matrices के क्लासिफिकेशंस के बारे में बताया, उसके जो स्पेशल टर्म्स, स्पेशल पहलू हो सकते हैं जो कि परीक्षा के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, उन पर डिस्कशन किया। इसके साथ साथ मैंने उनकी कुछ, उनकी कुछ basic operations like addition, subtraction, multiplication, इसके बाद मैंने वहां पर उनमें सिंगुलर Matrices और डिटर्मिनेंट के कॉन्सेप्ट को समझाया। आज की डेट में हम लोग यहाँ पर Matrices के ही कुछ और इंपॉर्टेंट पार्ट्स को यहाँ पर डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसमें मैंने प्रेफर किया है और आपको यहाँ पर अच्छी तरह से इन फैक्ट्स के बारे में क्लियर होगा कि फैक्ट्स हमारी परीक्षा के लिए कितने महत्वपूर्ण होते हैं, जैसे minors, cofactor, adjoint and inverse. These are four the terms, मतलब ये जितने के जितने भी पार्ट्स हैं ये बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। आप किसी भी परीक्षा में जो इस प्रकार की है, मेरे ख्याल से इसके प्रश्न जरूर फेस करते हैं, जरूर इसके प्रश्न आते हैं। आप कोई भी परीक्षा के पेपर को उठा के देख सकते हैं, माइनर्स, कोफैक्टर, एडजॉइंट, इनवर्स कहीं ना कहीं उससे रिलेट जरूर करता है। आप बाद में जब इसके एप्लीकेशंस की तरफ जाएंगे, चाहे आपको क्रैमर्स रूल हम पढ़ाएंगे, चाहे हम आपको एप्लीकेशंस के हिसाब से गॉस एलिमिनेशन मेथड बताएंगे, तो कहीं ना कहीं आपको इन सब चीजों की उपयोगिता जरूर समझ में आएगी। इसलिए शुरुआत से इनको पढ़ने के लिए हम शुरू करेंगे किसी एक मैट्रिक्स के माइनर्स को लेकर के कि माइनर्स क्या होता है। तो माइनर्स की शुरुआत हम लोग कुछ इस प्रकार से करें कि अगर मेरे पास कोई भी एक स्क्वायर मैट्रिक्स हो, ध्यान दीजिएगा, एनी स्क्वायर मैट्रिक्स, एक स्क्वायर मैट्रिक्स अगर मेरे पास है, सपोज करिए वह आपकी टू क्रॉस टू ऑर्डर की है। पहले तो मैंने ऐसे सोच लिया कि for the two cross two order, आप अगर किसी भी टू क्रॉस टू ऑर्डर की स्क्वायर मैट्रिक्स को सोचेंगे तो उसको इंडिकेट या डिनोट कैसे किया जाएगा, इस तरह से उसके दो elements A one one, A one two, A two one और ए टू टू, इस टाइप से हम एक टू क्रॉस टू ऑर्डर, जिसको हम सेकेंड ऑर्डर मैट्रिक्स कहते हैं, इससे हम इंडिकेट करते हैं। अगर इस मैट्रिक्स का नाम सपोज करिए ए है, तो इनके एलिमेंट्स को आपने देखा कि ए ऑफ आई जे से इंडिकेट किया, जहां पर आई रो को शो करता था और जे किसको करता था, कॉलम को। तो उस हिसाब से अगर जैसे मैंने ए वन वन लिखा है तो that means this element showing the position for the first row and the first column places, और उसी कड़ी में या फर्स्ट रो सेकंड कॉलम को इंडिकेट कर रहा है या सेकंड रो फर्स्ट कॉलम को इंडिकेट कर रहा है, एंड सेम टू सेम आगे जब हम बढ़ेंगे तो सेकंड रो सेकंड कॉलम को इंडिकेट कर रहा है। इस प्रकार से अगर हम किसी एक थ्री क्रॉस थ्री मैट्रिक्स की बात करेंगे, जो भी इसी तरह से अगर सीक्वेंस करी जाती है, अगर हमने कहा कि सपोज करिए एक three cross three ordered matrix है, तो उसके भी एलिमेंट्स को हम लोग ऐसे ही कुछ करके पढ़ते हैं। आप देखते हैं तो इसके एलिमेंट्स को भी जैसे हमने कहा A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two and A three three. आप पता है कि यहाँ पर यह इसकी लोकेशंस के हिसाब से इन एलिमेंट्स की प्लानिंग करी गई है। ए भी अगर मान लीजिए ए ही है थ्री क्रॉस थ्री आर्डर की, तो इसके एलिमेंट्स को भी हम लोग ए ऑफ आई जे से ही मेंशन करते हैं, इंडिकेट करते हैं। आई रो को शो करता है और जे कॉलम को शो करता है। इस प्रकार की कोई भी मैट्रिक्स आपको अगर दी गई है, उसका माइनर्स जो होगा, जैसे इनके एलिमेंट्स के हिसाब से मेंशन किया जाता है, प्रत्येक एलिमेंट्स के अकॉर्डिंग माइनर निकाला जाता है। अगर मेरे पास एलिमेंट्स ए ऑफ आई जे हैं किसी भी मैट्रिक्स ए के, तो उसके माइनर्स को हम एम ऑफ आई जे से मेंशन करेंगे। M of I J depending on the particular elements, प्रत्येक एलिमेंट जो कि Matrices में दिए गए हैं उनके अलग-अलग माइनर्स यहाँ पर मेंशन किए जाएँगे। उसको फाइंड करने का प्रोसेस जो होता है उसको ध्यान में रखिएगा। अगर हम किसी भी एक, जैसे चाहे हम ए वन वन को उठा लें या कोई भी पर्टिकुलर कोई भी एलिमेंट में इन Matrices से अगर उठा लूँ, तो वह जिस रो में रहता है उस रो को छोड़कर, वह जिस कॉलम में रहता है उस कॉलम को छोड़कर जो हमारे पास बचे टर्म्स हैं उनका डिटर्मिनेंट इवैल्यूएशन जो होगा वही माइनर कहलाएगा। जैसे मान लीजिए अगर मुझे इस टू क्रॉस टू के लिए अगर मैं बात करता हूँ, सपोज करिए, ध्यान दीजिए सब लोग, अगर मैंने कहा for two cross two matrix, और हम इस समय अगर सपोज करिए मैं आपसे कहूँ तो what about the M one one, that means आपको ए वन वन के हिसाब से एम वन वन को कैलकुलेट करना है। अब यह जिस रो में है उस रो को छोड़ देंगे, जिस कॉलम में है उस कॉलम को छोड़ देंगे, तो आपके पास एलिमेंट्स क्या बचेगा, ए टू टू बचेगा। इसी तरह से अगर हम इसके, हमसे जरूरत पड़ गई एम वन टू के लिए, तो एम वन टू के लिए हम इसके पास जाएँगे, या जिस रो में है उस रो को छोड़ दिया, जिस कॉलम में है उस कॉलम को छोड़ दिया, तो यहाँ पर वैल्यू ए टू वन हो जाएगी। ऐसे अगर हम आपसे कहें what about the M two one, M two one के लिए हम इसके पास जाएँगे, या जिस रो में है उस रो को छोड़ दिया, जिस कॉलम में है उस कॉलम को छोड़ दिया, तो मेरे पास एम ए वन टू बच गया। क्योंकि एक एलिमेंट का इवैल्यूएशन वही होता है, आपको अच्छी तरह से पता है, उसमें कोई डिटर्मिनेंट का प्रोसेस अप्लाई और फर्दर नहीं करना होता है। फाइनली अगर हम आपसे कहें what about the M two two, तो आप इसको कंसीडर करेंगे, इस रो को, इस कॉलम को छोड़ेंगे, इस रो को छोड़ेंगे, तो आपके पास एलिमेंट ए वन वन हो जाएगा। मतलब इस प्रकार से हम माइनर किसी टू क्रॉस टू मैट्रिक्स के लिए फाइंड कर लेते हैं। मान लीजिए इस प्रकार की आपके पास एक थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स दी गई है और उसके माइनर को हम लोग को इवेल्युएट करने के लिए कहा जाए तो हम कैसे कर पाएँगे। सब लोग अच्छी तरह से चीजों को समझिए। हमने यहाँ पर सोचा फॉर थ्री क्रॉस थ्री मैट्रिक्स। अब हम थ्री क्रॉस थ्री मैट्रिक्स के लिए अगर हम आपसे कहें what about the M one one, M one one के लिए आप जिस वन वन को यहाँ पर देख रहे हैं एलिमेंट, उस जिस रो में है उस रो को छोड़ दिया, जिस कॉलम में है उस कॉलम को छोड़ दिया, तो आपके पास एलिमेंट्स देखिए क्या बच गए। हमारे पास ए टू टू बचा, ए टू थ्री बचा, ए थ्री टू बचा, ए थ्री थ्री बचा। अब हम इनका इवेल्युएशन जैसे डिटर्मिनेंट का करते थे उसी टाइप से कर देंगे, मतलब इसको इससे मल्टीप्लाई, इसको इससे मल्टीप्लाई, डिफरेंस निकाल दे, माइनस निकाल दे, अर्थात A three three A two two minus A three two A two three, अगर हम सॉल्व कर देंगे तो हमको एम वन वन पता चल जाएगा। A three three into A two two Minus A three two into A two three. अगर हम सॉल्व कर दें तो आपको क्या पता चल जाएगा, एम वन वन पता चल जाएगा। इसी प्रकार से अगर जरूरत हमको मान लीजिए कहीं पर भी जरूरत पड़ गई, आप सपोज करिए आपको ए टू टू निकालने की जरूरत है, मान लीजिए मैंने कहा एम टू टू हमें फाइंड करना है, एम टू टू के लिए हम जिस रो में है उस रो को छोड़ेंगे, जिस कॉलम में उस कॉलम को छोड़ेंगे, तो बचा मेरे पास क्या देखिए, बचा मेरे पास A one one, A one three और यहां पर ए थ्री वन, आप सपोज समझ लीजिएगा सब लोग ए थ्री थ्री, इसका भी प्रॉपर उसी टाइप से जैसे डिटर्मिनेंट इवैल्यूएशन होता है उसी टाइप से हम इवैल्यूएट करेंगे, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो you get A three three into A one one minus A three one into A one three. आप सॉल्व कर दीजिए, आपको क्या प्राप्त हो जाएगा, एम टू टू पता चल जाएगा। ऐसे कहीं भी किसी को अगर फाइंड करना, सपोज करिए आपसे कोई कहे what about the M two three, M two three क्या होगा, तो आप कहोगे जिस रो में है उस रो को छोड़ा, जिस कॉलम में है उस कॉलम को छोड़ा, तो मेरे पास क्या बचेगा देखिए A one one, A one two, A three one, A three two, same जैसे डिटर्मिनेंट इवैल्यूएशन होता है, इसको इससे मल्टीप्लाई किया, इसको इससे मल्टीप्लाई किया, माइनस कर दिया, आपको आंसर प्राप्त हो गया। तो हमने कहा कि हमें कोई भी मैट्रिक्स दी जाएगी तो हम उसका माइनर इस प्रोसेस से निकाल सकते हैं। एक एग्जांपल मैं आपको दिखाता हूं, देखिए कैसे। जैसे मान लीजिए मुझे कोई एक मैट्रिक्स दी गई टू क्रॉस टू ऑर्डर की, सपोज करिए आपको एक मैट्रिक्स ए दिया गया और आपको कहा गया कि इसके एलिमेंट्स है टू है, फोर है, माइनस थ्री है और फाइव है। हमसे कहा गया कि find each minors of the elements, each minors हमने को इसका माइनर फाइंड करना है, प्रत्येक माइनर्स प्रत्येक एलिमेंट्स के फाइंड करने हैं। आपको लोकेशन अच्छी तरह से क्लियर है, यह ए वन वन है, यह ए वन टू है, यह ए टू वन है, यह टू टू है। अब इसमें तो हमें कोई डाउट ऐसी होती नहीं क्योंकि हम इसका अरेंजमेंट अच्छी तरह से जानते हैं। मान लीजिए मुझसे कहे what about the M one one, हम तुरंत क्या कहेंगे, इस रो में छोड़िए इस कॉलम तो यह फाइव हो जाएगा। हमसे कोई कहे what about the M one two, हम तुरंत इसको छोड़ेंगे, इसको छोड़ेंगे, यू गेट माइनस थ्री। ऐसे हमसे कोई कहे what about the M two one one two one, तो हम इसको छोड़ेंगे, इसको छोड़ेंगे, आपको फोर प्राप्त होगा। ऐसे हमसे अगर कोई कहे what about the M two two, तो हम इसको छोड़ेंगे, इसको छोड़ेंगे, हमें टू प्राप्त होगा। तो हमने प्रत्येक माइनर्स को यहाँ पर फाइंड कर दिया, जिसमें आई थिंक आप सभी को कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। आपने प्रत्येक एलिमेंट्स का माइनर यहाँ पर निकाल लिया। यहीं पर अगर आपके पास एक थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स होती, सपोज करिए वन दिया था, टू दिया था, थ्री दिया था, फोर दिया था, फाइव है, सिक्स है, सेवन है, एट है, नाइन है। मान लीजिए आपके पास एक मैट्रिक्स है, इसका नाम ए है। अब यहां पर हमें अगर माइनर फाइंड करना है प्रत्येक एलिमेंट्स का, सपोज करिए आपको निकालना है M one one, M one one, तो हम इस रो में रो को छोड़ेंगे, इस कॉलम को छोड़ेंगे, तो नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव माइनस एट सिक्स जा फोर्टी एट, तो वैल्यू कितनी हो गई माइनस थ्री। ऐसे मान लीजिए आपसे मैं कहूँ what about M one two, इसके पास जाएँगे, इसको छोड़ा इसको छोड़ा, मतलब इस कॉलम को छोड़ा, इस रो को छोड़ा, नाइन, अब इस कॉलम को इस रो को तो नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, माइनस सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, माइनस सिक्स आया। कुछ भी अगर कहीं भी पर्टिकुलर हमें निकालना है तो हम आराम से इसको फाइंड कर सकते हैं, आराम से हम लोग निकाल सकते हैं। आप लोग देखेंगे तो यह सारी चीजें आपको समझ में आएगी कि कैसे किया जा रहा है, क्या प्रोसेस बनकर आ रहा है। अभी आगे देखिए और भी हम इसमें से फाइंड करते हैं, उससे प्रोसीजर आपको क्लियर हो गया होगा। मान लीजिए मैं आपसे कह रहा हूं कि एम वन थ्री, हम गए इसके पास, जिस कॉलम में उस कॉलम को छोड़ा, जिस रो में उस रो को छोड़ा, एट फोर जा थर्टी टू, माइनस सेवन फाइव जा थर्टी टू, थर्टी फाइव, तो माइनस थ्री आया यहां पर। अब इसी तरह से देखिए ध्यान से, इसी तरह से अगर हम आपसे कहते हैं कि what about the M two one, हमसे कोई कहे एम, एम टू वन क्या होगा, यहां पर हम हैं एम टू वन पे, ये ए टू वन पे, इस रो को छोड़ा, इस कॉलम को छोड़ा, नाइन टू जा, देखो इसको इसके साथ, मतलब आप देख रहे हो जो कट रहा है यहां पर, जो क्रॉस हो रहा है, नाइन टू जा एटीन, माइनस एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, यहां पर भी आप देख रहे हो माइनस सिक्स आ रहा है। ऐसे अगर हम आपसे कहें कि what about the M two two, आप यहां पर हो, इसको छोड़ेंगे, इसको छोड़ेंगे, नाइन वन जा नाइन, माइनस सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, देखो इस कॉलम को छोड़ेंगे, सॉरी रो को छोड़ेंगे, इस कॉलम को छोड़ेंगे, नाइन वन जा नाइन, माइनस सेवन थ्री जा ट्वेंटी टू, तो माइनस ट्वेल्व हो गया। तो ऐसे ही आप जिसको चाहेंगे उसका माइनर फाइंड करते चले जाएंगे। आप यहीं पर अगर मैं आपसे कहूं कि एम टू थ्री क्या होगा, आप यहां पर पहुंच चुके हैं, इसको छोड़ेंगे, इसको छोड़ेंगे, एट वन जा एट, माइनस सेवन टू जा फोर्टीन, एट सिक्स फोर्टीन होता है, माइनस सिक्स हो जाएगा। बाकी बचे जितने भी टर्म्स हैं, जैसे कि अगर ए थ्री वन फाइंड करना है, एम थ्री वन, इसको छोड़ेंगे, इसको कैंसिल करेंगे, इसका कैलकुलेशन कर लेंगे। ऐसे इसको फाइंड करना है, इसको क्रॉस करेंगे, इसको क्रॉस करेंगे, इन दोनों का कैलकुलेशन कर लेना है। ऐसे इसको फाइनली इन चारों का कैलकुलेशन कर लेना है। इससे हम प्रत्येक का माइनर इजीली फाइंड कर सकते हैं। आई होप आप चीजों को समझ पा रहे होंगे कि माइनर फाइंड करने का क्या प्रोसेस होता है। अगर आपने माइनर सीख लिया तो आपको कोफैक्टर निकालने में भी प्रॉब्लम नहीं होगी। कोफैक्टर किसी भी पर्टिकुलर जो हमारे पास सेट मैट्रिक्स दी गई है, उस मैट्रिक्स के जैसे एलिमेंट्स के माइनर को फाइंड करने के लिए एम ऑफ आई जे आपने मेंशन किया है, ऐसे कोफैक्टर्स को फाइंड करने के लिए सी ऑफ आई जे आपको मेंशन करना होगा। सी ऑफ आई जे जो होगा यहां पर वह माइनस वन की power I plus J M of I J होगा। मतलब जो आपने प्रत्येक का माइनर निकाला है उसके साथ बस एक एक्टिविटी आपको परफॉर्म कर देनी होगी। आपको प्रत्येक एलिमेंट या प्रत्येक वैल्यू के बाहर माइनस वन की पावर आई प्लस जे करना होगा। अब आपको अच्छी तरह से पहले इस कैलकुलेशन के बारे में मैं बता दूं, अगर माइनस वन की पावर आई प्लस जे हमारे पास हमको दो रिजल्ट देगा, ध्यान देना, एक बार तो माइनस देगा एक बार प्लस देगा। ये कब होगा? जब हम कह दें कि आई प्लस जे अगर ऑड है, विषम है, तब तो माइनस वन ही रह जाएगा, क्योंकि आपको पता है कि माइनस वन की पावर अगर कोई विषम घात होगी, विषम पावर होगी तो वैल्यू माइनस ही रह जाएगी। जबकि अगर हम कह दें कि आई प्लस जे हमारे पास एक इवन नंबर है तो उस समय यह वैल्यू आपकी प्लस वन हो जाएगी, अर्थात वन ही रह जाएगी, मतलब उसमें कोई परिवर्तन नहीं करना होगा। जैसे मान लीजिए मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल आपको दिखाऊं, एक टू क्रॉस टू की मैट्रिक्स हम एग्जाम्पल पे ले रहे हैं। सपोज करिए ए है मेरे पास, अभी यह हमने जो किया था अभी उसी को मैं यहां पर एग्जाम्पल में ले लेता हूं तो आपको स्पष्ट हो जाएगा। यहीं पर मान लीजिए मुझे सी ऑफ आई जे फाइंड करना होता, तो आपको अभी बताया मैंने माइनस वन की पावर आई प्लस जे, ये एम ऑफ आई जे, यही रूल होता था। अब आपने देखा कि यहां पर जो हम प्रोसीजर पहले पूरा परफॉर्म एक के लिए कर दे रहे हैं, इसके बाद आप लोग खुद ही रिलेट कर सकते हो कि स्थिति क्या होगी। यहां पर क्या होगा, माइनस वन की पावर आई प्लस जे, ये वन वन है तो वन वन मतलब आप समझ गए होंगे कि क्या होगा, वन प्लस वन होगा। और यहां पर हमने लिखा एम वन वन, आप समझ गए होंगे कि माइनस वन की पावर क्या होगा, टू होगा, टू क्या होता है, इवन नंबर होता है। और एम वन वन की वैल्यू आपकी कितनी आई है, फाइव है, तो फाइव हमने रख दिया, अर्थात हम समझ गए कि यहाँ पर वन ही रह जाएगा, मतलब यह वैल्यू फाइव ही रहेगी। सी वन वन आपके पास यहाँ पर कितना हो गया, फाइव हो गया। अब मान लीजिए यहाँ हम सी आई जे की जगह पर सी वन वन लिख देते हैं, क्यों, ऐसे फार्मूला तो आपके पास सी आई जे के फॉर्म में ही होगा, लेकिन जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पर सी वन वन निकालने की कोशिश करी, इस तरह से हमने सी वन वन प्राप्त किया। अब मान लीजिए मुझसे कोई कहे कि what about the C one two, आप सेम प्रोसेस वही अप्लाई करोगे, आप लिखोगे माइनस वन की power one plus two M of one two, M of one two. चलिए माइनस वन की पावर वन प्लस टू अर्थात तीन, तीन क्या होता है, ऑड नंबर होता है, अर्थात यह माइनस पहले लग जाएगा, इनटू एम वन टू की वैल्यू आपके पास माइनस थ्री थी, तो minus three multiply minus one से होकर के प्लस थ्री हो जाएगा। ऐसे ही आपने देखा कि जहां पर जैसे देखिए वन वन था, इवन था तो पांच पांच ही रह गया, वन थ्री है तो यह माइनस थ्री प्लस थ्री हो गया, टू वन है ऐड होकर थ्री होगा तो यह फोर माइनस फोर हो जाएगा, टू टू फोर होगा तो यह टू टू ही रहेगा। अर्थात हमने देखा कि एम वन वन अगर फाइव था तो सी वन वन भी फाइव है, एम वन टू अगर माइनस थ्री था तो सी वन टू आपका प्लस थ्री हो गया, एम टू वन फोर था तो सी टू वन आपका माइनस फोर हो गया, एम टू टू अगर टू था तो सी टू टू आपका क्या हो जाएगा, टू ही रह जाएगा, कोई परिवर्तन कोई चेंज नहीं आएगा। तो इस तरह से हमने माइनर से कोफैक्टर निकाल दिया। अगर हमको जरूरत पड़ेगी तो हम इस तरह से माइनर से कोफैक्टर, चाहे वो थ्री क्रॉस थ्री में होगा चाहे आपका टू क्रॉस टू में होगा, कहीं भी होगा, हम लोग यहां पर निकाल सकते हैं। जैसे एक एग्जांपल मैं थ्री क्रॉस थ्री के लिए ले लेता हूं, थोड़ा सा आप लोग समझ लीजिएगा अच्छी तरह से। मान लीजिए मैंने एक थ्री क्रॉस थ्री मैट्रिक्स लिया, माइनस वन है, फाइव है, सेवन है, सिक्स है, टू है, थ्री है, फोर है, वन है, फाइव है, मान लीजिए यह है।
अब अगर मुझसे कोई कहे what about the C two three तो सी टू थ्री मतलब आप समझ लीजिए कि आपको करना क्या होगा। आपको लिखना होगा माइनस वन की power two plus three two plus three और अगर सोचा जाए तो हमको एम टू थ्री निकालना है। तो एम टू थ्री के लिए आप कहाँ जाओगे बताइए? सेकेंड रो में और थर्ड कॉलम में। मतलब इसका माइनर हमको फाइंड करना पहले। यह जिस रो में है उस रो को छोड़ा, जिस कॉलम में है उस कॉलम को छोड़ा, वन इंटू माइनस वन किया पहले। देखिए मैं इसका कैलकुलेशन कर दूँ, one into minus one minus one होगा, माइनस चार गुणे पाँच क्या होगा, बीस होगा, अर्थात यह माइनस इक्कीस होता है। इसका माइनर क्या था, माइनस इक्कीस। यहाँ पर सोचिए कि तीन दो क्या होता है, पाँच होता है, तो मतलब यह वैल्यू माइनस वन ही रह जाएगी और माइनस इक्कीस के साथ गुणा होगा तो यह वैल्यू प्लस ट्वेंटी वन हो जाएगी। मतलब आपको ध्यान में ही रखना है कि जब भी रो और कॉलम का जो कॉम्बिनेशन है, मतलब एडिशन है, अगर वह ऑड हो रहा है तो तुरंत माइनर का साइन बदल जाएगा। अगर ऑड नहीं इवन है तो माइनर का साइन एज इट इज रह जाएगा। मान लीजिए मैं आपसे कहता हूं कि what about the C three three, तो हम सी थ्री थ्री के लिए सबसे पहले हम समझ गए कि चेंज नहीं होगा, वही रहेगा। अगर प्रोसेस की बात करो तो प्रोसेस तो माइनस वन की पावर थ्री प्लस थ्री है, माइनस वन की पावर थ्री प्लस थ्री है, और हम लिख देते हैं यहाँ पर एम थ्री थ्री। इसका मतलब हम इसका माइनर फाइंड करते फाइव का, इस रो को छोड़ते, इस कॉलम को छोड़ते, इसके साथ प्रोसेस करते, तो माइनस टू माइनस थर्टी अर्थात माइनस थर्टी टू आता, क्योंकि तीन तीन मिलकर छह होता है इसलिए एक गुणे माइनस थर्टी टू होता, तो वैल्यू आपके पास एग्जैक्टली माइनस थर्टी टू ही रह जाता, इसका कोफैक्टर माइनस थर्टी टू ही रह जाता। तो आप आई होप ये चीज आपको समझ में आ गई होगी। हमको किसी का कोफैक्टर फाइंड करना है तो मुझे पहली चीज सोचना होगा कि वह किस रो किस कॉलम में है, वह जिस रो जिस कॉलम में है उसके हिसाब से आपको नेचर डिस्क्राइब करना पड़ता है। नेचर को हम देखते हैं कि अगर कॉम्बिनेशन रो और कॉलम का ऑड हो रहा है तो वैल्यू हमारी माइनर की साइन ऑटोमेटिकली बदल जाएगी, और अगर कॉम्बिनेशन इवन है तो माइनर पे कोई परिवर्तन नहीं होगा। इसके लिए एक नेचर का जो हम लोग सिंबल बनाते हैं, जैसे थ्री क्रॉस थ्री के लिए मैं आपको बना के दिखाऊं, वन वन प्लस है, वन टू माइनस है, फिर प्लस है, टू वन माइनस है, प्लस है, माइनस है, प्लस है, माइनस है, प्लस है, यही कॉम्बिनेशन और अगर फोर क्रॉस फोर होगा तो उसमें भी बढ़ता रहेगा। मतलब आप समझ गए होंगे कि प्लस में कोई परिवर्तन नहीं, जहाँ माइनस होगा ऑटोमेटिकली साइन बदल जाएगी, प्लस में कोई परिवर्तन नहीं, माइनस में चेंज, फिर प्लस में कोई परिवर्तन नहीं। इस प्रकार से हम लोग इस कॉम्बिनेशन का यूज कर लेते हैं और कोफैक्टर फाइंड करते हैं। अब कोफैक्टर के बाद अगर जरूरत पड़ जाए तो हम हम कोफैक्टर के बाद अगर जरूरत पड़ गई तो हम एडजॉइंट भी निकालते हैं। अब किसी का एडजॉइंट कैसे निकलता है? एडजॉइंट को हम ए ऑफ आई जे से इंडिकेट करते हैं and that is equal to C of I J की पावर टी। अर्थात अगर हम एक कोफैक्टर का मैट्रिक्स फाइंड करें और उसका ट्रांसपोज निकाल दें तो वही हमारा क्या है, एडजॉइंट है। इसको डिनोट उसी तरह से किया जाएगा, A one one, A one two, A one three, ऐसे जो प्रोसेस होता है उसी प्रोसेस को फॉलो किया जाएगा। मतलब प्रत्येक एलिमेंट के माइनर से कोफैक्टर निकालें, कोफैक्टर को के कॉम्बिनेशन का ट्रांसपोज फाइंड कर दे, ट्रांसपोज अर्थात रो को कॉलम बना दे और कॉलम को रो बना दे, ऑटोमेटिकली आपकी मैट्रिक्स का आपकी मैट्रिक्स का एडजॉइंट फाइंड हो जाएगा। जैसे मैं एग्जांपल आपको देता हूं, समझ में आ जाएगा, सारी बातें आपको क्लियर हो जाएगी। जैसे मैंने कहा टू क्रॉस टू की एक मैट्रिक्स है हमारे पास, सपोज करिए एलिमेंट्स देखिए, मैंने कहा वन है, टू है, थ्री है, फोर है। अब ये हमारे पास एलिमेंट्स है। सबसे पहला काम, अगर आपको देखिए डायरेक्ट करना है वो अलग चीज है, लेकिन अगर हमको जैसे थोड़ा सा प्रोसेस करना है, पूरी चीजों को समझना है, तो हम सबका माइनर निकालें, माइनर के बाद हम उसका कोफैक्टर निकालें, कोफैक्टर के बाद हम उसके एडजॉइंट निकालने के लिए हम उसका ट्रांसपोज कर दें। हालांकि हम चाहें तो डायरेक्ट भी प्रोसेस कर सकते हैं, लेकिन अगर पूरे प्रोसीजर को समझना है, जैसे मान लीजिए हम एम वन वन निकालते, इसके लिए इस रो था, जिस रो में था उस रो को छोड़ा, कॉलम को कॉलम के साथ छोड़ा, फोर हुआ। एम वन टू की बात करेंगे, इसको छोड़ा, इसको छोड़ा, थ्री हुआ। एम वन थ्री की बात करेंगे तो आपको पता है कि यहां पर सॉरी एम क्या है, टू वन, टू वन अगर फाइंड करना है तो टू आया, और एम टू टू अगर हमने निकाला तो यहां पर वन आया। आपको पता है कि अगर हम यहीं से इनके कोफैक्टर निकालें, कोफैक्टर निकालने के दौरान अगर हम कोफैक्टर की बात करें, देखो सी वन वन फोर रहेगा, क्यों वन वन है, सी वन टू आपका माइनस थ्री होगा, सी टू वन आपका जो है माइनस टू होगा, और सी टू टू जो होगा आपका वह वन हो जाएगा। अब इसका ट्रांसपोज कर दें तो हमको जो है एडजॉइंट अर्थात A one one, A one two, A two one, A two two, ये सब फाइंड हो जाएंगे। आप लोग ध्यान दीजिएगा क्या प्रोसेस होता है, कैसे सिस्टम बनेगा। अगर मान लीजिए मैं इस कोफैक्टर के लिए एक मैट्रिक्स प्लान कर दूं, तो मैट्रिक्स देखिए कैसे होगा उनकी लोकेशन के हिसाब से, फोर होगा, माइनस थ्री होगा, माइनस टू होगा और वन होगा। अब इससे अगर हम एडजॉइंट निकाल दें तो एडजॉइंट के लिए हमें इसका इसका ट्रांसपोज करना होगा। ट्रांसपोज करेंगे तो फोर होगा, माइनस थ्री होगा, माइनस टू होगा और वन होगा। तो हमको यहां से A one one, A one two, A one three इस तरह से हमें एलिमेंट्स पता चल गए, हमने आराम से निकाल दिया। तो मेरे ख्याल से ये बातें आपको समझ में आ गई होगी कि अगर हमारे पास कोफैक्टर प्राप्त हुआ है तो कोफैक्टर का बस केवल हमें ट्रांसपोज कर देना है, जिससे हमको एडजॉइंट पता चल जाता है। मान लीजिए इसका मुझे डायरेक्ट करना होता, जो हमारे पास यहां पर दिया था, वन था, टू था, थ्री था, फोर था, तो अगर मुझे डायरेक्ट फाइंड करना होता इसका एडजॉइंट तो हम ऐसे लिखते, देखिए ए वन वन, समझने की कोशिश करना। और मैं पहले से ही प्लान कर लेता था कि यह प्लस है तो यह माइनस है, और यह माइनस है तो यह प्लस है, इस तरह से कॉम्बिनेशन ऑटोमेटिकली बन जाते हैं। इसको छोड़ा, इसको छोड़ा तो फोर हो गया, नेचर चेंज नहीं करेंगे, एज इट इज छोड़ेंगे। ए वन टू ए वन टू के लिए हम इसके पास गए, इसके पास गए, तो यहाँ पर यह वैल्यू माइनस थ्री हो गई। A two one, A two one के लिए हम लोग इसके पास आए, इसको छोड़ा, इसको छोड़ा तो माइनस टू हो गया, और ए टू टू आपने देखा कि डायरेक्टली हमारे पास प्लस वन हो गया। अब अगर हम इसको उठा के हम सोच लें कि देखिए यहाँ पर एलिमेंट्स इनके हिसाब से प्लान करें तो फोर हुआ, माइनस थ्री हुआ, माइनस टू हुआ, वन हुआ। अगर हम पिछले से मैच कराएँ तो सेम टू सेम देखिए वहाँ पर हमको वही मिला है जो यहाँ पर अभी हमको प्राप्त हुआ। जैसे फोर है, माइनस थ्री है, माइनस टू है, वन है, अगर इनके हिसाब से हम लोग लोकेशन को सोचें, हालाँकि अभी देखिए ये हमने यहाँ पर जो अरेंजमेंट किया है इसके हिसाब से किया है। अब मैं इसका रेसिप्रोकल मतलब एक तरह से ट्रांसपोज में फाइन कर दूँ, जैसे ट्रांसपोज का मतलब हम इसको इसी आर्डर में लिखना शुरू कर दे, फोर लिख दे, माइनस थ्री लिख दे, माइनस टू लिख दे, और यहाँ पर हमारे पास वन हो जाए तो यही हमारा एडजॉइंट कहलाएगा। मतलब हमने कुछ खास नहीं किया, बस इनके नेचर को बदल दिया। तो आप पिछले से इसको मैच करा सकते हैं, फोर है, माइनस टू है, माइनस थ्री है और वन है, इससे हमने एडजॉइंट पता किया। तो एडजॉइंट के लिए बस आपको कोफैक्टर का हमें ट्रांसपोज करना होता है, तो हमको एडजॉइंट पता चल जाता है। अब इस पर कुछ प्रश्न भी होते हैं, जैसे देखिए मान लीजिए हम एक क्वेश्चन आपको यहाँ पर होमवर्क के लिए दें, मैंने कहा कि एक हमारे पास मैट्रिक्स है, इस मैट्रिक्स का आपको माइनस फाइंड करना है, कोफैक्टर्स फाइंड करना और मैं यहीं पर लिख देता हूँ एडजॉइंट भी फाइंड करना है, या हम कह दें डायरेक्टली आपको एडजॉइंट फाइंड करना है। आप इस मैट्रिक्स को एज ए होमवर्क करके आप लोग मेंशन करिए, आप अपने आंसर को हमें कमेंट बॉक्स में बताएँ कि इसका उत्तर क्या होगा। मेरे ख्याल से आपने प्रोसेस समझा है तो आप जरूर कर लेंगे। एक बहुत इंपॉर्टेंट बात और हमारी रह गई है जिसको हम लोग कहेंगे इनवर्स ऑफ द मैट्रिक्स. हम लोग यहां पर डिस्कस करेंगे अबाउट द इनवर्स. मैं लिखता हूं इनवर्स ऑफ अ मैट्रिक्स। कोई भी मैट्रिक्स अगर सपोज करिए ए है, तो ए का जो इनवर्स होगा वह ए इनवर्स, इसका जो फार्मूला होता है, वैल्यू होती है, जब प्रोसेस होता है, that is the one upon A one upon determinant of A and finally adjoint of A. देखिए this is the rule to getting the inverse of a matrix. किसी भी मैट्रिक्स का इनवर्स पता करने का यह प्रोसेस है या तरीका है। आपको हम इनवर्स प्रोसीजर, जैसे आपने देखा होगा कि हमें सबसे पहले डिटर्मिनेंट निकालना है, एडजॉइंट निकालना है, एडजॉइंट निकाल करके जो कॉम्बिनेशन बनेगा वही हमारा इनवर्स कहलाएगा। अगर शुरुआत में एक टू क्रॉस टू से करूँ, जैसे मैंने कहा कि consider a two cross two matrix, consider a two cross two matrix. अब इसका मैं आसान तरीका भी बताऊँगा, थ्री क्रॉस थ्री का भी, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट होता है। मान लीजिए मेरे पास एक टू क्रॉस टू की मैट्रिक्स है, ध्यान दीजिएगा, इसके एलिमेंट्स मैंने कुछ इस प्रकार से सपोज करिए यहाँ पर रखा, मैंने कहा वन है, टू है, फोर है, फाइव है। ए हमारे पास एक ए है और इसका मुझसे कोई कह रहे हैं what about the A inverse, इसका ए इनवर्स क्या होगा। तो सबसे पहले रूल के हिसाब से A inverse is equal to क्या है, वन अपान डिटर्मिनेंट ऑफ ए, पाँच गुणे एक पाँच माइनस चार गुणे दो कितना होगा, आठ होगा। इधर चलिए हम एडजॉइंट निकालेंगे तो बहुत ईजी होता है यहाँ पर एडजॉइंट निकालना, आपको अच्छे से पता है। इसका क्या होगा, फाइव होगा।
यहाँ पर मैंने कहा कि इसका क्या होगा, फाइव होगा। मतलब आपको ध्यान रखना है जो मैंने आपको प्रोसेस बताया है एडजॉइंट के लिए यहाँ पर आपको बस इतना केयर करना है कि रो को कॉलम को हम लोग यहाँ पर पहली चीज तो अगर सोचे तो माइनर कर रहे थे, माइनर से हमने कोफैक्टर्स किया, कोफैक्टर से हमने इस तरह से यहाँ पर प्रोसेस किया, बस इतना सा ही हमको सोचना है। मैं आपको बहुत ईजीएस्ट वे में इसको बताने जा रहा हूं, ध्यान दीजिए। इसके लिए बस हमें क्या करना है, इस वन को फाइव करना है, फाइव को वन करना है। प्रोसेस समझिए, वन को फाइव करना है, फाइव को वन करना है। पहले हमने यहाँ पर इसका जो है डिटर्मिनेंट फाइंड करने, इसके बाद इसको एज इट इज छोड़ देना है, इसको एज इट इज छोड़ देना है। तो यह हमारे पास इसका क्या हो जाएगा, यहाँ पर सिंपली अगर हम सोचे तो वन अपान माइनस थ्री और this is the five minus two minus four and one, यह आपका सिंपल सा इनवर्स हो जाएगा किसी एक टू क्रॉस टू मैट्रिक्स का। मतलब हम यहाँ पर चाहें तो और एक स्टेप्स अप्लाई कर सकते हैं, लिख सकते हैं minus five by three minus two by minus three तो हो जाएगा टू बाई थ्री, जरूरत पड़ने पर, नहीं तो कोई जरूरत नहीं है। Minus four by minus three तो मतलब फोर बाई थ्री लिख सकते हैं और वन बाई माइनस थ्री लिख सकते हैं। अगर ऐसी रिक्वायरमेंट है तो करिए, नहीं तो ऐसा कोई खास करने की जरूरत नहीं है, आप लोग को एज इट इज छोड़ देने की जरूरत है। तो आपने समझा कि यहां पर प्रोसेस में क्या किया गया, इसको तो इसमें बिना किसी परिवर्तन के हम पांच एक में रिवर्स कर दें, इसको एज इट इज मुझे छोड़ना है बस केवल साइन को परिवर्तित करके, क्योंकि यह वन टू है या टू वन है तो ऑटोमेटिकली आपको पता है साइन परिवर्तित होगी, और साइन परिवर्तित होगी उसका जब हम फिर से ट्रांसपोज करेंगे, जैसे पहले चीज तो हम फाइंड करने के दौरान हम टू की जगह चार लिखते और चार की जगह दो लिखते, फिर बाद में जब हम ट्रांसपोज करते तो पलट जाती चीजें, तो मतलब पलट कर फिर से रिवर्स हो जाए तो एज इट इज हो जाएगा, मतलब हम डायरेक्ट ऐसे निकाल सकते हैं। प्रॉब्लम तब आती है जब हमारे पास एक थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स है। Consider a three cross three matrix. अब आप देखो ध्यान से, अगर हमारे पास कोई एक थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स हमको दे दे और उस मैट्रिक्स का हमें इनवर्स फाइंड करना हो तो चीजें थोड़ी सी यहां पर, जैसे मान लीजिए मैंने एक, अब आप समझ रहे हो कि हमारे पास रूल क्या है वो क्लियर होगा। जैसे मान लीजिए मेरे पास एक मैट्रिक्स ए है थ्री क्रॉस थ्री में, A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three. अब आप देखो तो आप कैसे फाइंड करते हैं inverse, A inverse is equal to one upon determinant of है। इसके बाद क्या करेंगे, capital A one one, A one two, रेसिप हम ट्रांसपोज कर रहे हैं, देखो जो वन टू था इधर चलाया, ए वन थ्री नीचे हो गया, मतलब रो कॉलम बनेगी, कॉलम रो बनेगा, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two और ए थ्री थ्री। इस तरह से हमने क्या किया, रो को कॉलम, कॉलम को रो बना करके हमने इनवर्स फाइंड किया। लेकिन यह प्रोसेस बड़ा लॉन्ग होगा अगर आप किसी भी थ्री क्रॉस थ्री मैट्रिक्स, जैसे हमने एक एग्जांपल लिया सपोज करिए, तो आइए देखिए अब एक किसी थ्री क्रॉस थ्री मैट्रिक्स के इनवर्स को फाइंड करने का तरीका। अब जैसे टू क्रॉस टू तो ठीक है, टू क्रॉस टू को हम लोग इजीली फाइंड कर सकते हैं, हम लोग वहां पर थोड़ा सा रिलेट करके हम लोग टू क्रॉस टू को निकालने में कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन थ्री क्रॉस थ्री जैसे इस टाइप का क्वेश्चन है तो उसको करने के दौरान हमको प्रॉब्लम होती है। अगर रूल की बात करो तो आपको पता है कि A inverse Is equal to one upon determinant. तो सबसे पहले तो डिटर्मिनेंट निकालना ही एक टफ टास्क है। इसके बाद प्रत्येक के एडजॉइंट निकालना है और हम डायरेक्ट अगर उसी व्यवस्था से लिखे, जैसे हम डायरेक्ट इसका जो है हम ट्रांसपोज करके लिख रहे हैं तो ए वन वन हो गया, सपोज करिए ए वन टू हो गया, ए वन थ्री हो गया, मतलब जो रो में होना चाहिए तो उसको मैंने कॉलम में लिख दिया। ए टू वन है, ए टू टू है, ए टू थ्री है, इसी तरह से ए थ्री वन है, ए थ्री टू है और ए थ्री थ्री है। अगर इस टाइप से हम अरेंज कर पाएंगे तब तो जाकर के कहीं हम लोग यहाँ पर इनवर्स फाइंड कर पाएंगे, बट एक टफ टास्क है, इतना इजी नहीं है कि आप इस तरह से इनवर्स को फाइंड कर सके। इसके लिए मैं एक प्रोसेस आपको बताता हूं डायरेक्ट, और उस प्रोसेस में सबसे पहले मैं आपको एडजॉइंट निकालना सिखाऊंगा कि how to get the adjoint of a matrix. Adjoint अगर निकल गया तो डिटर्मिनेंट निकालना भी आसान हो जाएगा और दोनों निकाल करके हम इस प्रकार की किसी भी मैट्रिक्स जो कि थ्री क्रॉस थ्री है उसका हम इनवर्स निकाल सकते हैं। इसके लिए जो आपको मैट्रिक्स दी गई है उसको एक दूसरी व्यवस्था के साथ जैसे मैं बता रहा हूं ऐसे लिखिए। कैसे लिखिए ध्यान दीजिएगा एडजॉइंट फाइंड करने के लिए मैंने इस तरह का एक अरेंजमेंट बना लिया। मैंने कहा शुरुआत आप बीच से करो, बीच के एलिमेंट्स के साथ करो। मेरे पास वो एलिमेंट क्या है, वन है, वन के नीचे क्या है, वन है, वन के ऊपर क्या है, जीरो है, फिर वन पर चले आए तो क्या लिखा मैंने, वन वन जीरो वन। समझने की कोशिश करिए, वन वन जीरो वन। फिर आप चले जाओ इधर, अब मेरे पास क्या है, टू है, टू जीरो वन टू। देखिए प्रोसेस समझिए, जैसे इसमें लिखा था वन वन जीरो वन, वैसे टू जीरो वन टू। अभी इधर चले जाएं तो लिखेंगे वन थ्री वन वन। कैसे लिखा सोचिए, वन थ्री वन वन। फिर फाइनली जब हमने जहां से शुरू किया था one one zero one, one one zero one. यह प्रोसेस मेरे ख्याल से आप सभी को समझ में आया होगा कि कैसे मैंने इस व्यवस्था को किया। मैंने क्या किया, यहां शुरू किया one one zero one, two zero one one two, इसके बाद वन थ्री वन वन, फिर फाइनली वन वन जीरो वन। ये व्यवस्था से मैंने रो के हिसाब से अरेंजमेंट किया। अब एडजॉइंट अगर हम निकालेंगे, देखिए कितना आसानी से हम लोग एडजॉइंट निकाल सकते हैं। सबसे पहले इस डिटर्मिनेंट को कैलकुलेट करें, जीरो वन जा जीरो, जीरो से टू निकलेगा तो कितना होगा, माइनस टू। फिर हम इस डिटर्मिनेंट को इवेल्युएट करें, वन से जीरो निकलेगा वन आएगा। फिर इस डिटर्मिनेंट को इवेल्युएट करें, जीरो से वन निकलेगा तो माइनस वन आएगा। फिर हम इस डिटर्मिनेंट को इवेल्युएट करें, एलिमेंट्स को उसी प्रॉपर व्यवस्था से लिखते चले जाए तो थ्री टू जा कितना हो जाएगा सिक्स, यहाँ पर सिक्स लिखा जाएगा, यहाँ पर कितना हो जाएगा सिक्स। इसी तरह से हम इस डिटर्मिनेंट का इवेल्युएशन करें, वन से वन का मल्टीप्लीकेशन जीरो के साथ थ्री वन जा थ्री तो माइनस थ्री हो जाएगा। इसी तरह से अगर हम इस डिटर्मिनेंट का इवेल्युएशन करें, वन माइनस टू आपके पास minus two, one minus two तो माइनस वन हो जाएगा। फिर इस डिटर्मिनेंट का इवेल्युएशन करें, one minus three minus two हो जाएगा। फिर इसको सॉल्व करें, देखिए जीरो में से वन निकलेगा तो कितना होगा, माइनस वन होगा। और फाइनली इसको हमने देखा तो वन से अगर जीरो निकलेगा तो वन होगा। ये आपने एडजॉइंट फाइंड कर लिया। तो आधा काम जो यहाँ पर सोचो इतने प्रोसेस इतने लॉन्ग टर्म से अगर हम लोग करते तो मेरे लिए टफ था। अगर आपसे शुरू में भी किसी एक मैट्रिक्स को देकर एडजॉइंट फाइंड करने को कहा जाए तो जो मैंने अभी अरेंजमेंट किया इस हिसाब से आप एडजॉइंट निकाल सकते हैं किसी भी मैट्रिक्स का। अब रही बात डिटर्मिनेंट को फाइंड करना, जब एडजॉइंट निकल गया तो डिटर्मिनेंट देखिए कितने आसानी से हम निकाल पाएँगे, उसको समझिए। डिटर्मिनेंट को पता करने के लिए आप जो ओरिजिनल मैट्रिक्स है उसका रो ले लीजिए, जो ओरिजिनल मैट्रिक्स है उसका आप रो ले लीजिए, और जो अभी अभी एडजॉइंट फाइंड किया है इसका कॉलम ले लीजिए। दोनों के टर्म का, दोनों के पर्टिकुलर या करस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स के मल्टीप्लीकेशन का जो जोड़ होगा वही आपके डिटर्मिनेंट की वैल्यू के बराबर होगा। कैसे देखिए, वन इंटू मतलब हम डिटर्मिनेंट ए फाइंड कर रहे हैं, मैं लिखूँगा one into minus two plus zero into six, zero into six plus one into minus two, one into minus two, तो minus two minus two become minus four. तो यह वैल्यू आपकी कितनी हो गई, माइनस फोर। तो आपने देखा कि आपका इनवर्स कितना बन गया, A inverse is equal to one upon minus four. बाकी एलिमेंट्स देखिए, minus two six minus two, one minus three minus one, minus one minus one one. ये आपका इनवर्स बनकर आया इस थ्री क्रॉस थ्री मैट्रिक्स का। आई होप ये चीजें आपको जो मैंने बताई आपने प्रॉपरली समझा। अब आपको कोई भी अगर थ्री क्रॉस थ्री की मैट्रिक्स दी जाए तो आप उसका इनवर्स प्रोसेस करने का इस फॉर्मेट को, इस तरीके को अप्लाई करिए। इतनी बातें आपको समझ में आई होगी जो मैंने आज बताने की कोशिश करी है। ऐसे ही सेशन लेकर हम आपको मिलते रहेंगे बीच बीच में। आई होप ये चीजें आप लोग पढ़िए, सब लोग को अच्छी से समझ, अच्छे से सारी बातें समझ में आई होगी। मुझे पूरी उम्मीद है, पूरी आशा है आप सभी लोग अच्छी से अपनी तैयारी को कंटिन्यू करिए, सही तरीके से अपने पूरे जो हम लोगों के सामने एक अवसर मिला उसको बनाने की कोशिश करें और अपने जीवन को सफल बनाएं। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक्स अ लॉट।